उम्र की हाफ सेंचुरी क्रॉस कर लेने के बाद भी भाई जान ने अब तक शादी नहीं की लेकिन दबंग खान की लिंक अप्स की खबरे हमेशा सुर्ख्यों में चाही रहती हैं। पिक में सल्मान खान की एक्स संगीता बिश्लानी और कारिंट यूलिया वेंटूर एक साथ नजर आ रही हैं। और फिर अपनी गलती की वजह से ट्रॉलिंग का शिकार हो गई। दरसल अनन्या ने अपनी दोनों बेस्ट फ्रेंग्स सुहाना और शनाय के साथ एक पेक शेयर करते हुए ट्विटर पर काप्शन दिया चार्लीज एंजल्स जिसकी गलती से उन्होंने स्पेलिंग मिस्टेक करते हुए लिखा एंगल्स। फिर क्या था ट्रॉलर्स को अनन्या को बुली करने का मौका मिल गया और उन्होंने लगा दी अनन्या की क्लास। सल्मान खान इन दिनों अपकमिंग फिल्म दबंग 3 की शूटिंग में बिजी चल रही है। पहले ही आपको बता चुका है। ऐसे में भारत के बाद अब एक बार फिर भाईजान अबुदाबी में शूटिंग के लिए जा रही है। बता दे दबंग 3 बीस तसंबर 2019 को देश भर में रिलीस होगी। सारा लिखान डिरेक्टर इम्तियाज जली की फिर्म लवाज कल 2 की शूटिंग खत्म करने के बाद मॉम अमृता सिंग और भाई इबराहिम अली के साथ लंदन छुटिया मनाने चली गई थी। अब इती रात सारा फैमिली संग वापस मुमई लॉट आई है। फिल्म हैपी हाड़ी हीर का मोशन पोस्टर रिलीज हो गया है। फिल्म में में लीड में है हिमेश रिशम्या जो फिल्म में दो अलग-अलग क्यारेक्टर्स करती नजर आएंगे। फिल्म में हिमेश की को स्टार है सोनिया मन, फिल्म को दीपशिका, देशमुक और सभीता मानिक चंद प्रेड्यूस कर रही है और इसका डिरेक्शन किया है राका ने, फिल्म की शूटिंग ग्लासको में हुई है और ये फिल्म सेतंबर 2019 में रिलीस हुगी प्यार का पंचनावा से नाम कमाने वाले कार्थिक आरेन बहुत कम टाइम में सक्सेस की बुलंदियों पर पहुँच गए है सोनू के टीटू की सुईटी और लुकाच्छिपी जैसे हिच फिल्में देनी के बाद कार्थिक ने हाल ही में इम्तियाज अली के फिल्म लवाजकल की शूटिंग फिनिश की है और अब खबरों की माने तो कार्थिक ने वर्सोबा के राजकीरन कौप हाउसिंग ससाइटी के फिफ फ्लोर पर एक करोड़ साथ लाग का एक फ्लाट खरीदा है इस फ्लाट के एरिया 459 स्क्वार फीट बताय जा रहा है बताय तो ये भी जा र बॉलिवूर गलियारों से सेलिब्स के लिंक का ब्रेक अप की खबरे तो आए दिन आती हैं लेकिन जब खबरे शादी की आने लगती हैं तो कुछ ज्यादा ही अटेंशन ग्राप करती हैं अब बॉलिवूर 2020 एक बार फिर ऐसी ही खबर आपके सामने लेकर आया है जैसे कि आप जानते हैं शक्ति कपूर की लाडली और फेमस फोटोग्राफर रोहन श्रेश्टा की रिलेशनशिप की चर्चाएं हर किसी की जुबान पर हैं लेकिन अब तो इन दोनों की शादी की रियूमर्स भी फैल गई हैं खबरे हैं कि दोनों पिछले दो साल से दूसरे को डे चुके हैं सोचल मीडिया पर रिलीज किया था मैगजिन के कवर पेज पर दिख रहा उनका लोग काफे कुछ वैसा ही नज़र आ रहा है बता देर अन्वीर के फिल्म 83 एगले साल 10 अपर को रिलीज होगी दवंग खान कभी अपने लिंक अप कभी ब्रेक अप तो कभी अपने फिल्म्स या किसी की हेल्प के लिए हमेशा सुर्ख्यों में जाय रहते हैं और आजकल तो सल्मान अपनी शादी को लेकर कुछ ज्यादा ही चर्चाओं में है हर कोई सल्मान खान की शादी कब और किस से होगी इसी सवाल का जवाब जाना चाता है खैर सलमान तो अक्सर अपनी शादी के सवाल पर टालमा टूल कर देते हैं लेकिन हाल ही में उन्होंने कैसा खुलासा किया जिस पर विश्वास करना उनके फैंस के लिए मुश्किल होगा एक इंटिवी के दोरान सलमान से पूछा गया कि क्या कभी किसी ने उन्हें प्रपोस किया है तो इस पर सलमान हस्ते हुए जवाब देते हैं नहीं ऐसा कभी नहीं हुआ क्योंकि मैं कैंडलाई डिनर नहीं करता क्योंकि मैं नहीं देख सकता कि मैं कैनल की रोशनी में क्या खा रहा हूँ लेकिन मुझे इस बात का दुख है कि आज तक मुझे किसी ने इसलिए अप्रोच तक नहीं किया अश्यतूश गौारिकर की फिल्म पानीपत के लिए अरजिन कपूर ने अपने लुक में काफी चेंज़स किये हैं अपना सिर्ष शेव करानी के साथ साथ उन्होंने अपना वजन भी काफी लूस किया है इस मल्टी स्टारर फिल्म में अरजिन काफी इंपॉर्टन कारेक्टर प्ली करते नज़र आएंगे माना जा रहा है कि इस फिल्म में उनका अब तक सबसे कशन रोल नज़र आएगा अरजिन एक इंटिव्यू में फिल्म में अपने रोल और उनकी बोडी ट्रांस्फोर्मेशन के बारे में बात करते हुए कहा है मैं अच्छा दिखने में केपिबल हूँ मैं खुद ओडियन्स को लेकर ओनिस्ट हूँ लोग मुझे देखने के लिए काफी रुपे चुकाते हैं ऐसे में वो मुझे वैसे देखने के उमीड करते हैं जब उन्होंने मुझे शुरुआती दौर में देखा था फिल्म इसी साल 6 दिसंबर को बॉक्स आफिस पर रिलीज होगी हाल ही में इंडियन फिल्म फेस्टिवल ओफ मेलबर्ण में स्क्रीनिंग के लिए गली बॉई को सेलेक्ट किया गया अब इस लिस्ट में 1998 की सूपर हिट फिल्म कुछ-कुछ होता है का भी नाम शामिल हो गया है कुछ-कुछ होता है से ओडियन्स को तो अंजली और राहूल की यादकार जोडी मिली है लेकिन फिल्म इंडिस्ट्री को भी करन जोहर जैसा नायाब डिरेक्टर मिल गया मेलबर्ण फिल्म फेस्टिवल में 10 अगस्त को कुछ-कुछ होता है कि स्क्रीनिंग होगी और फिल्म की स्क्रीनिंग के लिए करन अभी से बहुत एक्साइटिड है करन ने अपनी एक्साइटमेंट जाहर करते हो एक इंट्रिव्यू में बताया कि ये उनके 20 साल की जोर्नी का फल है साथी करन ने बताया कि फिल्में डिरेक्ट करना उनका जनून है और इसका रिवार्ड मिनने पर वो काफी खुश है और जश्ट मनाने के लिए काफी एक्साइटिड ICC क्रुकेट वोर्ल कप 2019 के सेमी फाइनल मैच में कड़ा मुकाबला करने के बाद आखिरकार इंडियन क्रुकेट टीम को हार का सामना करना पड़ा मैच के बाद सोचल मीडिया पर अलग-अलग रियाक्शन सामने आ रहे हैं वहीं बालवुट सितारों ने भी इस मैच के बाद ट्वीट करते हुए टीम इंडिया को सपोर्ट किया इन सेलप्स में आमिर खान, अर्जुन रामपाल, बमने रानी, अनुपम खे, सुनील शेटी जैसे स्टार्स शामिल हैं जहां टीम को सपोर्ट करते हुए आमिर ने लिखा, हार्ट लग विराट, जस्ट वोजन्ट आउट डे टुडे, फॉर मी, इंडिया हाज अल्रेडी वन दे वर्ल काप, वें वी कॉलिफाइड फॉर दे सैमीज, अट टॉप अफ अफ दे लिस्ट, अस अनुबर वान टीम, क्रिकेट लवर सुनिल शेटी ने भी विराट कोली की टीम को अपनी ट्वीट के जरीए सपोर्ट किया, लव यू चांपियन, यू आ एंड विल अल्वीज बी आ प्राइड, तो सुरा भासकर का ट्रोलिंग से पुराना नाता है, ट्रोलर्स आए दिन उन्हें किसी ना किसी बात पर ट्रोल करते रहते हैं, और सुरा भी उन्हें मूतोर जवाब देने से नहीं चूकती, हाली में एक बार फिर ऐसा हुआ, लेकिन इस बार ट्रोलर ने अपनी हद पार की, तो सुरा ने मुंबई पुलिस से शिकायत कर दी, जिस पर पुलिस ने आक्शन भी लिया, दर और सम्थिंग, इतना ही नहीं, सुरा ने ट्वीट में मुंबई पुलिस को टैग किया, सुरा के ट्वीट पर इंस्टेंट आक्शन लेते हुए मुंबई पुलिस ने भी सुरा को कारवाई का आश्वासन दिया